नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. एक रिटायर्ड आईएएस जो समाज भी जिसका सवर्ण है, उस पर सात एफआईआर दर्ज होते हैं। आरोप पता है क्या है? फेसबुक पर लिखने पर। इस देश में डेमोक्रेटिक राइट्स है कि आप सरकार के बारे में उसकी आलोचना कर सकते हैं, लेकिन बीजेपी शासित राज्यों में या कांग्रेस शासित राज्यों में या यहाँ तक कि महाराष्ट्र में ये सब ट्रेंड नया शुरू हुआ यूपी से। प्रशांत कनौजिया याद है? प्रशांत कनौजिया राष्ट्रीय लोकदल के नेता हैं, उन पर भी जेल में डाल दिया गया था। इस देश में हजारों, मैं एक दो नहीं कह रहा हूं, हजारों युवक ऐसे हैं, खासकर एससी एसटी ओबीसी और माइनॉरिटी के, जिनको जेल में डाला जा रहा है फेसबुक पोस्ट पर आलोचना करने से, जिसमें न तो किसी धर्म के खिलाफ है, न सांप्रदायिकता के खिलाफ पक्ष में सांप्रदायिकता दंगा फैल सकता है, सरकार की आलोचना करने में। वहीं आप सबको पता है, चाहे वो कपिल मिश्रा हो, चाहे वो आ, आ, किस तरह से आ, जो जो बीजेपी समर्थक हैं उनके किस तरह से वीडियो आते हैं, किस तरह से वो गाली गलौज करते हैं, किस तरह से वो सांप्रदायिक दंगे फैलाने की बात कहते हैं, किस तरह से वो जाति के नाम पर अत्याचार करते हैं। सोचिए, इस देश में एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के लोग एफआईआर दर्ज नहीं करा सकते, लेकिन अगर आप सरकार की आलोचना करेंगे तो आप पर केस दर्ज हो जाएगा। सुने हैं कि सौ लोगों पर यूएपीए लगा है त्रिपुरा को लेकर, और कई पत्रकार, सोचिए हाथरस गैंगरेप मामले में जो एक पत्रकार थे वो जेल में हैं, दर्जनों ऐसे सोशल एक्टिविस्ट जेल में, कुछ भी आरोप लगा के जेल में, मेरे ऊपर भी कब आरोप लगा के जेल में डाल दिया जाए मुझे नहीं पता, लेकिन इसकी वजह ये देश के नागरिक जिम्मेदार हैं। मैं इस देश के सवर्ण समाज से तो बिल्कुल उम्मीद नहीं करता हूं, क्योंकि उनकी धार्मिक एजेंडा है, उनका जातीय एजेंडा है, इस वजह से वो इस सरकार के खिलाफ नहीं बोल रहे हैं। जो इक्का दुक्का लोग बोल रहे हैं उनके ऊपर केस दर्ज हो रहा है। जब तक आप समूह में नहीं बोलेंगे इस तरह की चीजें होती रहेंगी। तो रिटायर आईएएस हैं सूर्य प्रताप सिंह, उससे पहले अमिताभ ठाकुर, वो भी सवर्ण समाज से हैं। अखिलेश के खिलाफ और मायावती के खिलाफ वो आईपीएस थे, कैंपेन चलाते थे, लेकिन कभी उनको जेल नहीं भेजा गया। योगी जी के खिलाफ उन्होंने बोला, उनको जेल भेज दिया गया है। रिटायर आईएएस सूर्य प्रताप सिंह पर सात मुकदमे दर्ज है। सोचिए कि एक आम आदमी क्या करेगा जिसके पास पैसा नहीं है, गरीबी नहीं, वो अपनी आवाज नहीं उठा सकते। सोचिए योगी जी संसद में रोए थे, उन पर एफआईआर हुआ था तो तो और ऐसा नहीं है, ये बीजेपी शासित राज्यों की जो बीमारी है वो केंद्र शासित राज्यों में भी फैल गई है। छत्तीसगढ़ में भी इस तरह के मामले सामने आए हैं, महाराष्ट्र में भी इसी तरह से चीजें हुई हैं। एक दो मामले ऐसे हुए हैं जिसमें उद्धव ठाकरे ने इस तरह के इनिशिएटिव लिए हैं, केस दर्ज करवा दिए। तो क्या सरकार से सवाल पूछना राष्ट्रद्रोह है? क्या सरकार से सवाल पूछना देश से सवाल पूछना है? और क्या एक पत्रकार पत्रकार को कोई विशेष अधिकार नहीं है? उसको भी वही अधिकार है जो इस देश के नागरिक को है, फ्रीडम ऑफ स्पीच। आपको इस देश का संविधान अपनी राय रखने का अधिकार देता है संवैधानिक तरीके से, जिसमें जातीय हिंसा ना हो, जिसमें सांप्रदायिक हिंसा की बात ना हो, जिसमें जातीय हिंसा की बात ना हो और जिसमें किसी धर्म के खिलाफ बात ना हो, लेकिन किसी भी तरह के कर्मकांड, जातीय शोषण, धार्मिक शोषण, किसी तरह के भेदभाव के खिलाफ बात करने का ये संविधान आपको अधिकार देता है। तो दरअसल ये पुलिसिया स्टेट बनाया जा रहा है, एफआईआर करके लोगों को डराने की कोशिश है। यही है दरअसल गुजरात मॉडल। गुजरात में पिछले 25 साल से कोई धरना प्रदर्शन नहीं हुआ, क्योंकि वहां एक तबका है बड़ा जिसको पहले पुलिस से, फिर इनकम टैक्स से, फिर ईडी से डराया गया और वो लोग आज तक चुप हैं। सोचिए, अगर मोदी जी के बग्गा जी फेक न्यूज फैलाते हैं तो दिल्ली पुलिस उन्हें सर कहते हुए ट्वीट डिलीट करने का अनुरोध करती है, लेकिन अगर कोई और करे तो एफआईआर हो सकती है, यूएपीए भी लग सकता है। अब तो सच्चाई है कि सही खबर पर बात करने पर भी यूएपीए लग रहा है। तो कुछ और खबरें हैं, आ, आ, बड़ी खबर बता रहा हूं, केंद्र सरकार का बड़ा फैसला, ऐसे ही खबर आपको पढ़नी पड़ेगी। छत्तीस हजार करोड़ रुपए के वीवीआईपी हेलीकॉप्टर घोटाले से जुड़ी इटली की कंपनी से बैन हटाया। India decide to lift ban और सोचिए, एक भ्रष्ट कंपनी थी जिस पर 3600 करोड़ घोटाले का आरोप था, उस पर से मोदी सरकार ने अपने जो बैन था उसको हटा लिया है। एक और शानदार खबर है जो मैं चाहता हूं आपके साथ शेयर करूं। आ, ये देखिए, ये बच्ची है, ये ये बहुजन समाज की बच्ची है जिसको नीट ने क्वालिफाई, ये आदिवासी समाज की बच्ची है जिसने नीट क्वालिफाई किया है। तो ये एक अच्छी खबर है। दूसरी खबर है, ये देखिए, बामन मेश्राम जो है उनका एक 14 नवंबर को एक बड़ी रैली होने जा रही है उनकी, भारतीय मुक्त 14 राजकीय इंटर कॉलेज इटावा, इटावा में, मैनपुरी नहीं, इटावा में उनकी बड़ी रैली होने जा रही है इटावा में। और एक और बड़ा ट्वीट है, ये देखिए, आज बहुत ऐतिहासिक दिन है खासकर बहुजनों के लिए। आज ही के दिन 7 नवंबर को, 7 नवंबर 1900 में बाबा साहब ने पहली क्लास में दा, दाखिला लिया था। सतारा के स्कूल में पहली क्लास में बाबा साहब का दाखिला हुआ था। वो आज ऐतिहासिक दिन है, 7 नवंबर 1900। सोचिए, आज से 121 साल पहले बाबा साहब ने सतारा के स्कूल में दाखिला लिया था, तो गौरव दिन है। और आकाश आनंद ने एक बढ़िया ट्वीट किया है, लखनऊ से पार्टी the Mohanlal Gautam ji से कुछ बहुजन साहित्य खरीदने का मौका मिला। अगर आप भी लखनऊ में हैं तो एक बार मोहनलाल जी के यहाँ जरूर जाएं, या फिर अपने शहर शहर इस तरह के निस्वार्थ बसपा के सिपाहियों की मदद करें। तो आ, माया जैसा कोई नहीं, छत्रपति सवित छत्रपति साहू जी सचित्र जीवनी, शूद्रों की खोज, स्वामी अच्युतानंद की सचित्र जीवनी और पूना पैक्ट, ये चार किताबें, पांच किताबें जो है वो आकाश आनंद ने खरीदी है। मैं बार बार कहता हूं कि बहुजन जब तक पढ़ेगा नहीं तब तक आगे बढ़ेगा नहीं।
और ये यूपी की खबर है। यूपी सरकार की तानाशाही देखिए, एक विधायक को अपने इलाके में सड़क बनवाने की मांग को लेकर अनशन करने की इजाजत नहीं, जानवरों की तरह हाथ बांधकर एमएलए राकेश प्रताप सिंह को अस्पताल में भर्ती करा दिया गया। आज राकेश प्रताप सिंह से अस्पताल जाकर मुलाकात की, सरकार तुरंत मांग। सोचिए, एक विधायक का हाथ पैर बांध दिया गया अस्पताल में, ये यूपी की खबर है। तो इस तरह से ये, ये मेरा काम आपको खबर देना, ये सारी घटनाएं हो रही है इसलिए मैं इसको खबर तक पहुंचा रहा हूं। आपके पास अगर एक वकील है तो आपको कोर्ट भले केस किया जाए, कोर्ट में आप साबित कीजिए कि इस तरह की खबरें हैं, तो क्या इसको देश को बताना कोई गुनाह है? मुझे लगता है कोई गुनाह ही नहीं। इसलिए मैं बार-बार कहता हूं कि S C, S T, OBC, minority को सजग रहना चाहिए और आपके डेमोक्रेटिक राइट्स को अगर, अ, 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 खत्म किया जा रहा है तो आपको उसको लड़ा, ले, लड़कर बचाना होगा। और kindly share the evidence. Extremely heartening to learn the director has been removed after Deepa's hunger strike. Full support and solidarity with Deepa. तो जो दीपा, अ, जो बहुजन बेटी थी केरला में, जो हंगर स्ट्राइक पर है, उनके साथ जिस तरह से किया गया है उसको लेकर तो, अ, जिग्नेश मेवानी का कहना है, ये तस्वीर देखिए, हंगर स्ट्राइक पर professor Nand Kumar removed as the News Minute ने ये खबर छापी। Extremely heartening to learn that the director has been removed after Deepa's hunger strike. Full support and solidarity with Deepa Mohanan, a brilliant student and have a brave fighter. We need more like that Deepa who are the future of Ambedkar for this world. Deepa एक, अ, छात्रा थी जो, अ, भूख हड़ताल पर बैठी हुई थी। केरल में वामपंथियों की सरकार है, पीएचडी स्कॉलर थी। और अब कहा जिग्नेश मेवानी ने ट्वीट किया कि seven days after the hunger strike by Deepa, a, M Mohan, the Dalit scholar at Mahatma Gandhi University Nand Kumar Kalarickal, who served as the director of the International and the Inter-University Center of Nanoscience and Nanotechnology, has been removed from the center. जो आरोपी प्रोफेसर थे उनको सेंटर से हटा दिया गया है। A notice issued by the MG University Vice Chancellor Sabu Thomas mentioned that the post will be taken over by the Vice Chancellor himself. अब वाइस चांसलर खुद पोस्ट लेंगे। तो नंद कुमार को हटा दिया गया है, जिन्होंने एक दलित बच्ची को परेशान किया था और वो सात दिनों से हंगर स्ट्राइक थी। चलिए, ये आपकी सोशल मीडिया की ताकत है कि कार्रवाई हुई है। अगर हम रोहित वेमुला, डेल्टा मेघवाल, पायल तडवी के साथ भी खड़े होते तो ये दिन न देखना पड़ता। मैं फिर कह रहा हूं, जहां भी अन्याय हो, अत्याचार हो, इसके खिलाफ चीखिए, आवाज उठाइए, तभी आपका अधिकार मिलेगा। बहुजनों के लिए बहुत जरूरी है। आज की बड़ी खबरें थी जो मैं आपसे शेयर कर रहा था। आपकी प्रतिक्रिया बहुत जरूरी है। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।